नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चेनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूँ कि आपके बाल इस 21 दिन के अंदर ही आपके बाल बहुत ही लंबे हो जाएंगे मैं स्टाम पर लिखने को तयार हूँ यदि ना हो तो फिर कहना जी हाँ दोस्तों यह बहुत कारगर नुस्का है और इस उपाई को अगर आप कम से कम 21 दिनों तक करते हैं तो 22 दिन में आप लोगों को जरूर दिफेक्ट दिखेगा और अगर आप इस उपाई से अपने बालों को धोएंगे तो 20-21 दिन के अंदर ही अंदर अंदर आपको अपने आखों के अंदर रियल्ट देखने को मिलेगा आपके बालों की लंबाई बढ़ेगी 100% बढ़ेगी केवल लंबाई ही नहीं बलकि आपके बालों की साइनिंग भी बढ़ेगी और आपके बाल बिलकुल स्वाप्ट मुलैम होंगे इतना असरदार तरीका में आपको बताने बाला हूँ और जिसी दिन आपने सीच को लगाया उसी दिन आपके बाल उपर चिकना हटाएगे आपके बाल सुन्दर दिखेंगे आपको बाल बिल्कुल सौप्ट दिखेंगे आपके बाल बहुत ही खुबसूरत रहेंगे तो friends अब आपको क्या करना है वो ध्यान से सुनिएगा अभी तक अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा ताकि ऐसे ही tips आपको मिल सके और आप अपने सेहत को काफी अच्छा बना सके जिस दिन आप बाल को सैंपू से धोएं उ आवला पावडर को पानी में निकाल कर रख लेना है इतना उसमें पानी डाला कि आवला पावडर दो चमच या तीन चमच जितना आपने निकाला है उस पानी में पूरी तरीके से डूब जाना चाहिए रात में इसे आप करें रात में इसे ऐसे ही रखा रहने दें और बस बालो को मालिस करें और मालिस करने के बाद दो घंटे के बाद फिर आप अपने बाल धो लेना है और बालो में नारियल का तेल या फिर सरसु का तेल बालो में लगा लेना है और लगाने के बाद फिर आपको जो भी हरवल सैंपू मिले आप अपने बालो पर सैंपू कर लि हैं या फिर आपके बालों से चमक जा चुके हैं आपके बाल रुखे रुखे हैं पहले दिन ही आपको असर देखने को मिलेगा पहले दिन ही आपके बालों में बहुत ज़्यादा जान आ जाएगी और आप बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे दोस्तों यह नुसका बहुत ती कारगर है अपनाया हुआ नुसका है जरूर आप देखेगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइफ किजिगा दोस्तों के साथ सेर किजिगा